एक तो बात माननी पड़ी कि चाहे आव राजिस्थान की भी फैन हो जब मिलर आउट हो गए तब आपको लगा कि चलो खतम हो गया ना मैच तो उट उट गया थोड़ा चलो जी शर्ट जैकेट वगएरा ठीक था कर लो थोड़ा है ना थोड़ा सा मिकप लगा लो ना अपने मैच खतम हो गया पर यहां से ले आए वापिस मौरिस सही बोला आपने आशीश अभी आपकी जो इतनी बड़ी ऑब्जर्बेशन थी कि अगर आप मौरिस को उनके आर्क में डालोगे कि आपको पता है कि लेग साइट में आते हैं उनके आर्क में दोगे पर देखिए मिठा आता हूं मुझे किसले लिया गया है जिसके लिये भी लिया गया है बल्लेबाजी तो आज पूरी करके दिखाई हो रहे हैं उसमें कोई डाउट नहीं है क्योंकि में एक टाइम जो मिलर भी आउट हुए तो मिलर से खेल रहे तो में लगा तो चांस फिर बन गया फिर जब आउट हुए तो लगा कुछ नहीं थोड़ी सी होप ना इनके साथ उनटकट जिन्होंने गेलबाजी तो बहुत अची की है एक बड़ा कुरूशल छक्का मार के गए या शुरू वहां से हुआ फिर इन्होंने चो किया है पर इसी लिए इनको आंका जाता है या इतने पैसे वहai bajo it साथ नंबर वाला भी बना कि आठन अपने बना के चला गया और वह वह परोफ है तोस्में कोई डाउट Jackie नहीं है लेकिन गत्वाजी तो इंदपो करनी वड़ेगि साd जो आपने एक्जाम्पल जो दिया है वो दिल्ली के लिए आपके सामने और खास तोर पे इस ग्राउंड पे हेटमायर और अमित मिश्रा और या ललेत यादव टॉम करन तो आप डिसाइड कर लीजिए कि ललेत यादव ने गेंदवाजी तो करी नहीं लेटी बीच में आये बड़े सारे ओस्पिनर है वो क्या करेंगे रवी जंदन अश्विन नहीं पूरे चार ओवर नहीं किये अगर आप टॉम करन की बात करें तो वो दोनों जगाना आदा आदा काम है कि अच्छा थोड़ी बोलिंग कर लेंगे चौथे इससे वेटर है कि आप अपने पूरे ग इंद बाद आख गएंगे अजय वहां वहां पर ना तौम करन की बल्ले बादी तनी काम आए की लालिद यादव की हटमाइर की बल्ले बादी गा चांस जाए अजे बाई राजिस्थान इस जीट से कितना confidence लिगे जाएगी? पहले मैच में रन बना के गए हैं तेवतिया का पिछले साल का है तो यह जो विन है यह बहुत इंपोर्टन है इनके लिए पूरी कैमपेन के लिए इससे तर्नराउंड गेम्स बोलते हैं वो यह है क्योंकि अगर अब भी तर्नराउंड नहीं है क्योंकि अब क्या बैटिंग की टेस्ट हो गई जब मुश्किल में थे एक दिन आप क्लोज आके रहा गए लेकिन अगले दिन ओवर दे लाइन तो माइंड सेट पॉजिटिव और गेंदाजी जो उन्होंने आज की है वह उसकी वज़े से यह मैच इतनी असानी से जीत के गए और और जैसे आशुने पह सब्सक्राइब के चले जाए ना तो वह आपको बहुत जादा कॉंफिडेंस देता है तो यह तो पंप करेगी और शुरू-शुरू में ऐसा मनोबल का जो विटमिन इंजेक्शन लगाया संजू सैंसन ने कहा कि कह रहे थे जब 42 पर 5 था तो हमें लगा था कि हम यह मैच हार रही थी पर टिकेट पे चिपक गए मिलर और ले गए राजिस्तान को दो अंकों की तरफ और एंड में थोड़ा सा चिपक गए अपने क्रिस मौरिस पी और लास्ट बात जो कहूंगा जो संजू सैंसन ने कही मज़ेदार इटिंग उनसे पूछा गया था कि अगर पिछला म पूली खिली थी वो स्वाव पे खेरना था तो यह अच्छा है बाहर से कभी कभी ने क्या होता है कि खूड दालने की कोशिशिश करते हैं लोग बोलेगे लोग आई इसने तुछ जिता दिया तुमने रन नहीं लिया था पर यह अच्छा है कि उनकी कम्यूनिकेशन जो सॉ